पिछले तीन वीडियोस में हम प्लेटफॉर्मर का ये गेम बनाना सीख रहे हैं। इस फोर्थ और लास्ट पार्ट में हम इस गेम में Levels डालना सीखते हैं। एक कंप्यूटर प्रोग्राम में जब हम एक सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस को बार बार रिपीट करना चाहते हैं तो उनको बार बार लिखने के बदले हम एक Function के अंदर डाल देते हैं और फिर जहाँ पर भी हमें वो इंस्ट्रक्शंस कॉल करनी होती हैं हम उस Function को कॉल कर लेते हैं। तो जब हम अपने प्लेटफॉर्मर में Levels बनाना चाहते हैं तो हम क्या चाहते हैं कि हर लेवल में प्लेटफॉर्म्स जो हों वो थोड़े डिफरेंट हो, यानी कि जो टाइल मैप है वो थोड़ा डिफरेंट हो, और फिर उसमें हम कहाँ एनिमी प्लेस करें, कहाँ कॉइन्स प्लेस करें और डिग्री ऑफ डिफ़िकल्टी क्या रखें, ये जो है वो थोड़ी डिफरेंट हो। पर जो कॉइन्स बनाने का तरीका है या जो स्कल बनाने का तरीका है वो तरीका सेम रहेगा। तो इसके लिए जो हमारा ये ऑन स्टार्ट ब्लॉक है, इसमें से जितनी भी इंस्ट्रक्शंस यहाँ पर हैं जो कि हैं अबाउट क्रिएटिंग द कॉइन और एनिमेटिंग द कॉइन और creating the skull and animating the skull, ये हम एक Function में डालना चाहेंगे। तो ये करने के लिए मैं एडवांस में जाके यहाँ Function में जाके एक नया Function क्रिएट कर रहा हूँ और Function बाय डिफ़ॉल्ट है डू समथिंग, मैं इसको नाम दे रहा हूँ कि for example start new level. तो हमारा ये एक स्टार्ट न्यू लेवल नाम का एक Function जो है ये क्रिएट हो गया है और इस Function में ये जो कोड था सारा इसको मैं इसके अंदर डाल रहा हूँ, जहाँ हम ये सारा कॉइन्स और स्कल जो थे वो बना के उसको प्लेस कर रहे थे। और यहाँ पर ऑन स्टार्ट में जहाँ हम ये पूरी इंस्ट्रक्शंस लिख रहे थे उसके बदले हम यहाँ पे लिख देते हैं फंक्शंस में जाके हम वो जो Function हमने अभी क्रिएट किया है हम उसको कॉल कर देते हैं। तो जब हम इस Function को कॉल कर रहे हैं स्टार्ट न्यू लेवल, तो इसके अंदर जितनी भी इंस्ट्रक्शंस हैं वो सो टू स्पीक यहाँ पर आ गई हैं। इसीलिए अभी हमारा जो प्रोग्राम है वो जो हम पहले लिख रहे थे वो यहाँ चल रहा है। अब हम नया लेवल बनाने के लिए हम क्या चाहते हैं कि जब ये जो हमारा प्लेयर स्प्राइट है, ये जो एंड में हमने पोर्टल रखा था जब हमारा प्लेयर स्प्राइट इस पोर्टल पर आए तो रादर दैन कि हम विनिंग कंडीशन अनाउंस करें, हम यहाँ से उसको एक नए लेवल पे ले जाना चाहते हैं। तो ये करने के लिए हम एक लॉजिक में जाके हम एक इफ़ देन एल्स का कंडीशनल स्टेटमेंट ला रहे हैं और हम यहाँ चेक करना चाहते हैं कि यूज़र किस लेवल पर है। तो ये चेक करने के लिए फिर हम वेरिएबल्स में जाकर एक नया वेरिएबल क्रिएट कर रहे हैं, जिसका हम नाम दे सकते हैं लेवल। तो हम कह रहे हैं कि जब गेम स्टार्ट होगा, तब हम यहाँ पे लेवल सेट कर रहे हैं, set the variable called level to zero. और फिर हम अपनी कंडीशनल स्टेटमेंट में हम क्या चेक कर रहे हैं, हम कह रहे हैं कि अगर ये जो लेवल है ये लेवल ज़ीरो है तो यहाँ पर हम एक इक्वालिटी ला रहे हैं और हम कह रहे हैं कि अगर लेवल नाम का वेरिएबल जो है वो ज़ीरो है तो ये जो हम टाइल मैप हमने बनाया है फर्स्ट लेवल के लिए, इस टाइल मैप को हम यहाँ लाना चाहते हैं। तो अगर आप, अगर मैं यहाँ से इसको ऐसे हटाऊंगा तो जिसके नीचे जितने ब्लॉक्स हैं वो सारे आ जाएंगे, जबकि मुझे केवल ये सेट टाइल मैप वाला ब्लॉक हटाना है। तो इसके लिए मैं कंट्रोल की दबाते हुए अगर इस ब्लॉक को हटाऊंगा तो केवल ये ब्लॉक हटेगा। तो अब हम यहाँ पे कह रहे हैं अगर लेवल ज़ीरो है, जो कि हमने अभी अभी यहाँ सेट किया है कि set level variable called level to zero, तो ये जो टाइल मैप है ये चला देना। तो अभी हम एग्जैक्टली जो अभी करंटली हमारा लेवल चल रहा था वो यहाँ ठीक चल रहा है। उसके बाद हम क्या कहना चाहते हैं कि जब ये हमारा प्लेयर स्प्राइट वो फाइनली उस पोर्टल पे पहुंचे तो रादर दैन कि हम वहाँ पर ये विनिंग कंडीशन डालें, हम वहाँ पर कहेंगे कि इस विनिंग कंडीशन को अभी मैं अलग रख रहा हूँ और हम यहाँ कह रहे हैं वेरिएबल्स में जाके मैं हम कह रहे हैं कि जब ये प्लेयर स्प्राइट पोर्टल स्प्राइट को छुएं तो change level the variable called level by one. तो अब जब हमारा लेवल वन कंप्लीट हो जाएगा, हमारा प्लेयर स्प्राइट हमारे पोर्टल को छुएगा, तब ये वेरिएबल जो है लेवल नाम का जो वेरिएबल है इसकी वैल्यू वन से बदल जाएगी। अब जब लेवल वेरिएबल की वैल्यू वन हो गई है तब हम वापस अपने कंडीशनल स्टेटमेंट में जाके मैं इसको यहाँ डुप्लीकेट कर रहा हूँ और हम यहाँ कह रहे हैं, और मैं इसको प्लस करके यहाँ पे एल्स इफ कर रहा हूँ कि else if the variable called level is equal to one, then हम यहाँ पर क्या करेंगे कि एक नया टाइल मैप बना देंगे जो कि लेवल वन से डिफरेंट होगा। और यहाँ पर फिर हम कॉम्प्लेक्सिटी जो है अपने गेम का चैलेंज जो है उसको ज़्यादा डिफिकल्ट कर सकते हैं। तो टाइल मैप बनाने के लिए मैं वापस सीन में जा रहा हूँ और मैं यहाँ कह रहा हूँ set tile map to command ला के यहाँ कह रहा हूँ कि यहाँ पर अब हम एक नया टाइल मैप बनाएंगे। तो मैं यहाँ वापस कह रहा हूँ कि ये हमारी जो विड्थ है वो 25 है, जो हमारी हाइट है वो 8 है।
और अब यहाँ पर आप जो भी टाइल मैप बनाना चाहो वो बना सकते हो। तो ये हमारे सेकंड लेवल के जो प्लेटफॉर्म्स हैं वो हैं और यहाँ पर जाके फिर हमारे को इनको वॉल से कवर करना पड़ेगा ताकि हमारी जो प्लेयर स्प्राइट है वो इनके थ्रू ना जा पाए। और इसके बाद मैं फिर जो हमने टाइल्स पहले बनाई थी वो सेम टाइल्स ले रहा हूँ ताकि हमारा प्रोग्राम प्रोग्रामिंग लॉजिक जो है वो ना बदले। तो ये जो हमने फ्लेम्स बनाई थी मैं इनको नीचे प्लेस कर रहा हूँ ताकि अगर हमारा जो प्लेयर स्प्राइट है वो गिरे तो यहाँ पर वो हमारी गेम ओवर की कंडीशन जो है वो ट्रू हो जाए। उसके बाद मैं फिर जो हमने पिंक टाइल्स बनाई थी जो कि हम फिर रिप्लेस कर रहे थे कॉइन्स के साथ, तो मैं वो ले रहा हूँ यहाँ पर और मैं उनको यहाँ डाल रहा हूँ। और फिर मैं पर्पल टाइल्स ले रहा हूँ जिनको हम प्रोग्रामिंग के थ्रू रिप्लेस कर रहे थे स्कल्स के साथ। और फाइनली मैं अपने हमारे टाइल मैप में जो हमने पोर्टल रखा था, जो हमारी फिर या तो हम प्लेयर को नेक्स्ट लेवल पे ले जाएंगे या फिर यहाँ पर हम ये विनिंग कंडीशन रख देंगे। ये सब प्लेस करके अब ये हमारा नेक्स्ट लेवल का जो टाइल मैप है वो तैयार हो गया है। तो मैं अब डन कह रहा हूँ। तो इसको टेस्ट करने के लिए मैं अभी यहाँ पर जो हम जहाँ हम कह रहे थे कि initially set level to zero, मैं वहीं पे सेट लेवल टू वन कह रहा हूँ ताकि हमने जो नया बनाया है वो हमें दिख जाए। तो ये हमारा जो नेक्स्ट लेवल है उसका टाइल मैप है। इसमें कुछ गलतियां हैं जो हम हमें ठीक करनी पड़ेंगी क्योंकि वहाँ पे कोई तरीका नहीं है एनिमी को अवॉइड करने का। तो ये हमारा जो नेक्स्ट लेवल है ये ठीक चल रहा है, पर हम चाहते हैं कि एक तो मैं इसको वापस चेंज कर रहा हूँ जहाँ हम इनिशियली कह रहे थे कि जब ऑन स्टार्ट जो है वो जो लेवल नाम का वेरिएबल है उसकी वैल्यू ज़ीरो रखना, और उसके बाद मैं यहाँ पर जहाँ हम कह रहे थे कि जो हमारा लेवल वन का एंड था, यानी कि जब हमारा स्प्राइट जो था वो पोर्टल की टाइल को छू रहा था, तब हम एक तो लेवल नाम का वेरिएबल जो है इसकी वैल्यू वन से बढ़ा रहे हैं, दूसरा हम यहाँ पर फिर से जो वो हमारा Function है उसको कॉल कर रहे हैं ताकि हमारा नया लेवल जो है वो शुरू हो जाए। और अभी इस तरीके से हम क्या कर सकते हैं कि यहाँ जो कंडीशनल स्टेटमेंट्स हैं वहाँ पे एक और एल्स if join करके हम कह सकते हैं कि जब सेकंड लेवल कंप्लीट हो जाएगा और इस लेवल नाम के वेरिएबल की वैल्यू उस वक्त टू होगी, तब अगर मैं यहाँ पर एल्स if एक और ऐड कर रहा हूँ और मैं यहाँ जाके इसको डुप्लीकेट करके यहाँ कह रहा था कि जब लेवल नाम के वेरिएबल की वैल्यू टू हो जाएगी तो मैं यहाँ पे फिर से एक नया टाइल मैप बना दूंगा और उसमें फिर कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ा दूंगा, स्कोरिंग बढ़ा सकता हूँ, जो भी है वो सब मैं कर सकता हूँ। पर अभी मैं इसको थोड़ा सिंपल रखने के लिए यहाँ पर कह रहा हूँ कि हमने केवल ये दो Levels का गेम बनाया है और सेकेंड लेवल पर आकर जब हमारा प्लेयर स्प्राइट हमारे पोर्टल को छुएगा तो मैं वहाँ पर हम कह रहे हैं कि वो फिर विनिंग कंडीशन हो जाएगी कि वहाँ पर फिर हम कहेंगे कि गेम इज़ सक्सेसफुली ओवर। तो मैं इसलिए यहाँ पे जो हमने विनिंग कंडीशन रखी थी game over and play the win animation, ये वाली प्रोग्रामिंग ब्लॉक यहाँ डाल रहा हूँ। तो हम इसको टेस्ट करके देख सकते हैं। तो यहाँ पर क्या हो रहा है कि जैसे ही लेवल वन ख़त्म हुआ, जो हमारी प्लेयर स्प्राइट थी वो उसी लोकेशन पर रह गई और जैसे ही लेवल टू आ रहा है वो प्लेयर स्प्राइट इस पोर्टल को छू रही है और इसीलिए ये जो सेकंड लेवल पे गेम विन कंडीशन थी वो जो है वो एग्जीक्यूट हो जा रही है। तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा कि जहाँ पर हमारा सेकंड लेवल शुरू हो रहा है वहाँ पर हमें डिफाइन करना पड़ेगा कि हमारी जो प्लेयर स्प्राइट है उसकी लोकेशन क्या हो। तो ये करने के लिए मैं टाइल मैप में जाकर एक नई टाइल जो है वो डाल रहा हूँ और मैं उसका कलर जो है वो same as a background colour रख रहा हूँ ताकि वो दिखाई ना दे, और मैं उसको कहीं पर भी प्लेस कर सकता हूँ। तो मैं टॉप लेफ्ट में प्लेस करके मैं कह रहा हूँ डन, और फिर मैं सीन में जाके यहाँ से एक प्रोग्रामिंग ब्लॉक ला रहा हूँ कि प्लेस माई स्प्राइट की नया टाइल मैप बनाना और जो कॉर्गी की जो हमारी स्प्राइट है उसको कहाँ प्लेस करना, ये जो ब्लू टाइल है वहाँ पर प्लेस करना। और यहाँ पर अगर मैं ये कॉर्गी शेयर करता हूँ तो ये, तो यहाँ पर अगर मैं ये कह रहा हूँ तो हमारे पास ऊपर यहाँ प्रोग्रामिंग एरर्स आ, आ रहे हैं। तो इसको ठीक करने के लिए हमें, हम कॉर्गियो में जाकर हम यहाँ से ये प्रोग्रामिंग ब्लॉक लाएंगे माई कॉर्ग स्प्राइट, और हम यहाँ कह रहे हैं कि जो माई कॉर्ग नाम की स्प्राइट है उसको इस ब्लू ब्लॉक के ऊपर सेटअप कर देना। और अब हमारे जो, जो एरर आ रहा था वो जो है वो हट गया है। तो यहाँ पर अब अगर हम आ, इसको फिर से टेस्ट करते हैं तो हमारे पास यहाँ पे पांच लाइव्स हैं शुरू होते वक्त। तो अब जो है हमारा लेवल टू ठीक शुरू हुआ क्योंकि हमारी स्प्राइट जहाँ हमने पोजीशन करी थी वहाँ पर आ गई है। पर यहाँ पर क्या हो रहा है कि अब लाइव्स रिमेनिंग जो हैं वो केवल वन है क्योंकि हमने चार लाइव्स अपने पहले गेम में लूज़ कर दी थी। तो हम चाहते हैं कि जब हमारा सेकंड लेवल शुरू हो तब हमारे को लाइव्स जो हैं वो वापस मिल जाएं। तो मैं यहाँ से ये सेट लाइफ इसको डुप्लीकेट करके जहाँ पर हम हमारा नया लेवल शुरू हो रहा है वहाँ मैं कह रहा हूँ कि आ, सेट लाइफ तो या तो आप पाँच की पाँच लाइफ वापस दे सकते हो या आप गेम चैलेंजिंग बनाना चाहो तो यहाँ पे लाइफ को थ्री कर सकते हैं हम। तो अगर हम अब लेवल टू टेस्ट करना चाहते हैं तो मैं यहाँ पे जो लेवल है इसको ऑन स्टार्ट ही कह रहा हूँ कि स्टार्ट विद लेवल वन। तो ये अब हमारा जो लेवल था ये चल रहा है, मतलब ये लेवल वन नहीं है, लेवल टू है, क्योंकि हमने अपने लेवल वन को लेवल ज़ीरो कहा है और लेवल टू को लेवल वन कहा है। तो हम इसको टेस्ट करके देख सकते हैं क्योंकि अब हमारे पास तीन ही लाइव्स हैं। तो यहाँ पर हमारे को अपना टाइल मैप ठीक करना पड़ेगा क्योंकि हमने यहाँ काफ़ी सारी एनिमीज़ हैं और ये there is no way to go through this. तो वापस मैं टाइल मैप में जाके यहाँ से इरेजर सेलेक्ट करके ये जो एनिमी था यहाँ से इसको हटा रहा हूँ। तो मैं थोड़ा टाइल मैप चेंज करके इसको डन करके अब हम लेवल टू फिर से ट्राई करते हैं। तो अगेन ये यहाँ पर ये जो हमारी एनिमी है ये भी काफ़ी डिफ़िकल्ट है इसको अवॉइड करना। तो हम फिर से टाइल मैप थोड़ा चेंज कर लेते हैं। तो अब ये गेम प्लेएबल है और जब हम यहाँ पर इस लेवल पर आकर पोर्टल को छुएंगे तो हमारी ये जो गेम ओवर विन कंडीशन है ये आ जाएगी। तो I hope आपको ये बात समझ में आई कि हम कैसे Function का यूज़ करके जो हमारी सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस बार बार रिपीट हो रही हैं उनको हम Function में डाल देते हैं और फिर हम उस Function को जहाँ पर भी हमें कॉल करना होता है वहाँ पर कॉल कर लेते हैं और फिर ये इफ़ देन कंडीशनल स्टेटमेंट डालकर हम अलग-अलग Levels बना सकते हैं और हर लेवल में हम चैलेंज जो है उसको चेंज कर सकते हैं by changing the tile map, changing the enemies within the tile map और जो लाइफ है उसको कम ज़्यादा करके। तो गेम इंटरेस्टिंग बनाने के लिए एक लास्ट चीज़ हम देख लेते हैं जो मैंने आपको गेम शुरू में दिखाया था। उसमें जब गेम शुरू हो रहा था तो एक कुछ टेक्स्ट बेस्ड कुछ चीज़ लिख कर आ रही थी। तो जैसे जब आप वीडियो गेम्स खेलते हैं तो वीडियो गेम्स में वो जनरली कैरेक्टर की जो है वो कोई बैक स्टोरी बताते हैं। तो अपनी स्टोरी डेवलप करने के लिए अगर आप इस किस्म के टेक्स्ट बेस्ड मैसेजेस अपने गेम में इंक्लूड करना चाहें तो ये आप कर सकते हैं बाय यूजिंग एक्सटेंशंस। तो एक्सटेंशंस के लिए आप एक्सटेंशंस यहाँ स्क्रॉल डाउन करके एक्सटेंशंस में जाएँगे तो यहाँ पे आपको और एक्सटेंशंस मिलेंगे जो कि नए प्रोग्रामिंग ब्लॉक्स जो हैं उनको ऐड कर देते हैं। तो यहाँ पर आप एक्सटेंशंस ढूंढ सकते हैं या आपको स्पेसिफिक उसका यूआरएल पता है जो कि नॉर्मली गिटहब में आपको बहुत सारे एक्सटेंशंस मिल जाएँगे। तो मैं यहाँ गिटहब से आर्केड स्टोरी नाम का ये एक्सटेंशन ला रहा हूँ। तो इसकी मैं, इसका मैं यूआरएल कॉपी कर रहा हूँ और यूआरएल कॉपी करने के बाद मैं यहाँ पर यूआरएल सर्च कर रहा हूँ और इसको फिर मैं ऐड कर रहा हूँ। तो अब हमारे पास ये स्टोरी नाम का एक नया एक्सटेंशन आ गया है और इस स्टोरी एक्सटेंशन पे हमारे पास कई सारे नए प्रोग्रामिंग ब्लॉक्स हैं। उसमें एक प्रोग्रामिंग ब्लॉक है प्रिंट कैरेक्टर टेक्स्ट। तो मैं ऑन स्टार्ट इसको यहाँ डाल के यहाँ पर अब जो भी आप टाइप करोगे वो आपको एज टेक्स्ट यहाँ आ जाएगा। तो जो भी हमारी बैक स्टोरी है हम वहाँ पर उसको यहाँ टाइप कर सकते हैं। तो मैं अभी सिंपल सा कुछ टाइप कर रहा हूँ कि welcome to this game, get the super dog to the portal, avoid the skulls and collect the coins. तो ये अब जब हमारा गेम शुरू होगा तो ये इस अच्छे से साउंड इफेक्ट के साथ यहाँ पर टाइप आउट होके हमारी जो स्टोरी या इंस्ट्रक्शंस हैं ये आ जाएंगी और उसके बाद हमारा जो गेम है वो शुरू हो जाएगा। तो ये अभी सेकेंड लेवल से गेम इसलिए शुरू हो रहा है क्योंकि यहाँ पे मैं जो हम ऑन स्टार्ट था इसको हमारे को लेवल को ज़ीरो कर देना चाहिए। तो आई होप आपको ये माइक्रोसॉफ्ट आर्केड गेम पसंद आया और आप इसको खुद से बनाना ट्राई करेंगे।